नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उन्नीस अक्टूबर गुरुवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में एक निजी बस से करीब दो करोड़ रुपए की चांदी जब्त की गई है। बस ड्राइवर सहित चार लोगों को भी हिरासत में लिया गया है। चांदी 25 पैकेट में बस की डिक्की में रखी थी। ये घटना भीलवाड़ा में बुधवार को हुई। भीलवाड़ा एसपी श्याम सिंह गोदारा ने बताया कि प्रतापनगर थाना पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि एक निजी बस में अवैध रूप से करोड़ों रुपए की चांदी ले जाई जा रही है। इस पर पुलिस ने लैंडमार्क होटल के पास खड़ी श्रीनाथ ट्रेवल्स की एक बस की जांच की। बस की डिक्की में जांच करने पर उसमें 25 पैकेट में चांदी की सिल्लियां पाई गई। इसके बाद बस के ड्राइवर सहित चार लोगों को हिरासत में लेकर बस को थाने में लाया गया। थाने में जांच करने के बाद चांदी का वजन दो सौ तिरानवे किलो पाया गया। इसका वर्तमान में कीमत दो करोड़ बाईस लाख रुपए है। पुलिस ने बस ड्राइवर अनिल कुमार, हिम्मतनगर के फिरोज खान, कुरियर बॉय धौलपुर के संजय कॉलोनी के रहने वाले छोटू परवार उर्फ शिवा और आगरा यूपी हाल ही में संजय कॉलोनी के रहने वाले दीपू सिकरवार को हिरासत में लिया है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा शुक्रवार को राजस्थान के दौसा जिले में एक जनसभा को संबोधित करेंगी। प्रियंका गांधी केंद्र की भाजपा सरकार द्वारा पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना घोषित नहीं कर प्रदेश की जनता के साथ वादा खिलाफी करने के विरोध में प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा ईआरसीपी से प्रभावित होने वाले तेरह जिलों में चल रहे जन जागरण अभियान के तहत बीस अक्टूबर को दौसा जिले के कांदोली में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या इक्कीस पर स्थित भारत जोड़ो स्थल पर आयोजित जनसभा को संबोधित करेंगी। पूर्व केंद्रीय मंत्री, सांसद एवं आगामी विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी उम्मीदवार कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने बुधवार को अपने चुनाव क्षेत्र जयपुर के झोटवाड़ा में जनसंपर्क कर चुनाव प्रचार किया। राठौड़ ने मंगलम सिटी में चुनाव प्रचार के दौरान एक कार्यक्रम में आमजन को संबोधित करते हुए कहा कि वर्तमान समय में परवरिश और मार्गदर्शन दोनों आवश्यक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेतृत्व और मार्गदर्शन में आज देश लगातार प्रगति कर रहा है, दुनिया में भारत का मान बढ़ रहा है। राजस्थान विधानसभा चुनाव को देखते हुए बुधवार को झालावाड़ कोतवाली पुलिस और जिला स्पेशल टीम ने हल्दी घाटी रोड स्थित मकान पर छापा मारकर बिना लाइसेंस के अवैध रूप से जमा किए गए एक सौ पचहत्तर कार्टन पटाखों को जब्त कर मकान को सील कर दिया। पुलिस ने मौके से आरोपी पुनीत परतानी को गिरफ्तार किया है। एसपी ऋचा तोमर ने बताया कि जिले में आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए गठित विशेष टीम और जिला special team incharge ASI Bhupendra Singh team के साथ शहर झालावाड़ में हल्दीघाटी रोड पर पंकज शर्मा के मकान में पहुंचे और कार्यवाही की। चंद्रग्रहण होने के चलते सीकर के प्रसिद्ध खाटू श्याम मंदिर के कपाट 28 अक्टूबर की दोपहर तीन तीस से आगामी 13 घंटे 45 मिनट तक बंद रहेंगे। मंदिर कमेटी ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। श्याम मंदिर कमेटी के मंत्री श्याम सिंह चौहान ने आदेश जारी करते हुए बताया कि 28 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण होने के कारण खाटू श्याम मंदिर के कपाट दोपहर साढ़े तीन बजे बंद हो जाएंगे। अगले दिन उनतीस अक्टूबर को सुबह सवा पाँच बजे खुलेंगे। ऐसे में भक्त इसके बाद ही मंदिर में दर्शन कर सकेंगे।
राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र 19 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक उत्तर प्रदेश की यात्रा पर रहेंगे। वे अपनी तीन दिवसीय इस यात्रा के तहत गुरुवार को प्रातः जयपुर से राजकीय विमान से लखनऊ जाएँगे और उसके बाद उनका प्रतापगढ़ और वाराणसी भी जाने का कार्यक्रम है। केंद्रीय विधि एवं न्याय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने एक्स पर यह जानकारी साझा करते हुए बताया कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श के बाद न्यायाधीशों के तबादले को मंजूरी दी है। उनके मुताबिक न्यायमूर्ति एसपी केसरवानी को इलाहाबाद उच्च न्यायालय से कलकत्ता उच्च न्यायालय, न्यायमूर्ति राजमोहन सिंह को पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय से मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय और न्यायमूर्ति नरेंद्र जी को कर्नाटक उच्च न्यायालय से आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय स्थानांतरित किया है। राजस्थान विधानसभा चुनावों के बीच कृषि जीन्स की खरीद के लिए केंद्रीय निर्वाचन आयोग से एनओसी मिल गई है। आयोग ने चुनाव आचार संहिता की पालना करते हुए निर्धारित किए समर्थन मूल्य पर खरीफ की फसलों की खरीद करने की अनुमति दी है। तेलंगाना समेत दूसरे राज्यों से लेकर कृषि मंत्रालय के पास पत्र गया था, जिसे आयोग को भिजवाने के बाद वहाँ से खरीद की अनुमति मिली है। पॉलिटेक्निक कॉलेज झालावाड़ में चल रहे मतदान दलों के प्रशिक्षण कार्यक्रम से अनुपस्थित रहने वाले पाँच कार्मिकों को जिला निर्वाचन और उप निर्वाचन अधिकारी की ओर से नोटिस जारी किए गए हैं। इसमें एक टीचर को निलंबित भी किया गया है। जिला प्रशासन चुनाव की घोषणा होने के बाद सख्त हो गया है। ऐसे में लापरवाह कार्मिकों के खिलाफ लगातार कार्यवाही कर रहा है। डूंगरपुर के वर्धा थाना पुलिस की ओर से चिल्ड्रन बैंक की नोटों के साथ पकड़ा गया आरोपी ठगी के फिराक में था। उधार में लिए गए डेढ़ लाख रुपए के बदले चिल्ड्रन बैंक की नोट देकर भागने वाला था, लेकिन पुलिस ने उसे पकड़ लिया। पुलिस अब आरोपी से पूछताछ कर रही है। वर्धा थाना अधिकारी लाल सिंह निनामा ने बताया कि आंतरी चौकी के हेड कांस्टेबल संतोष कुमार को मुखबिर से सूचना मिली कि एक व्यक्ति ऑल्टो कार में पैसे लेकर डोजा गाँव आया था। आगामी विधानसभा चुनाव में निर्भय होकर मतदान करने का संदेश देने के लिए सीआरपीएफ और करौली कोतवाली पुलिस के हथियारबंद जवानों ने बुधवार को फ्लैग मार्च निकाला। पुलिस और सीआरपीएफ ने संयुक्त फ्लैग मार्च निकालकर मतदाताओं से बिना किसी प्रलोभन और भय मुक्त होकर मतदान करने की अपील की है। फ्लैग मार्च के दौरान करौली डीएसपी अनुज शुभम, करौली थानाधिकारी हेमेंद्र चौधरी सहित अन्य मौजूद रहे। फ्लैग मार्च निकालकर पुलिस जवानों ने चुनाव में गड़बड़ी फैलाने वालों को कड़ा संदेश दिया है। हिल स्टेशन माउंट आबू शहर के रिहायशी इलाके में एक साथ पाँच भालुओं की मूवमेंट देखने को मिली। कुछ दिनों पहले शहर में लेपर्ड का मूवमेंट भी देखा गया था। Mount Abu wild life sanctuary zone में होने की वजह से शहर में आए दिन जंगली जानवरों का मूवमेंट होता है। इन मूवमेंट से कभी किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है। माउंट आबू आने वाले पर्यटकों को ये मूवमेंट्स काफ़ी रोमांचित करती है। कांग्रेस में टिकटों की घोषणा होने से पहले दावेदारों के बीच घमासान शुरू हो गया है। राजधानी जयपुर की मालवीय नगर विधानसभा सीट से पिछली बार कांग्रेस उम्मीदवार और समाज कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष अर्चना शर्मा के खिलाफ तीन दावेदारों ने मिलकर मोर्चा खोल रखा है। अर्चना शर्मा के दो महीने पुराने बयान के वीडियो से विवाद और बढ़ गया है। अर्चना शर्मा ने कांग्रेस नेता राजीव अरोड़ा पर बीजेपी विधायक से मिलीभगत कर हरवाने का षड्यंत्र रचने और 40 करोड़ रुपए में सौदा करने के आरोप लगाए हैं। वीडियो सामने आने के बाद अर्चना शर्मा पर राजीव अरोड़ा ने भी नाम लिए बिना पलटवार किया है। दिल्ली एआईसीसी में भी दो दिन से अर्चना शर्मा के खिलाफ विप्र कल्याण बोर्ड अध्यक्ष महेश शर्मा, विधि प्रकोष्ठ के पूर्व अध्यक्ष सुशील शर्मा की अगुवाई में प्रदर्शन किया। राजसमंद पंचायत समिति की ओर से हर साल कुंवारिया के जोहिड़ा बावजी में पशु मेले का आयोजन करवाया जाता है। इस बार भी ये आयोजन हो रहा है। इस मेले में प्रदेश भर के पशुपालक पहुंचे हैं। इसके साथ ही यहाँ पशुपालकों और ग्रामीणों के लिए अलग अलग तरह की स्टॉल भी लगाई गई है। इसी मेले के तहत चौथे दिन सांस्कृतिक संध्या का आयोजन किया गया। इस दौरान अलग अलग जिलों से आए लोक कलाकारों ने विभिन्न डांस और सॉन्ग परफॉर्म किए। उत्तर पश्चिम रेलवे ने जोधपुर से वाराणसी वाया जयपुर लखनऊ ट्रेन का संचालन जो रोका था उसे वापस बहाल कर दिया है। 19 से 23 अक्टूबर तक इस गाड़ी के संचालन को लखनऊ डिवीजन में तकनीकी कार्य के होने के कारण रोका था, लेकिन अब इस ट्रेन को वापस चलाने का निर्णय किया गया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।